आपने देखा होगा बेंगलुरु में कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें रमेश गौड़ा नामी एक कन्नड़ा एक्टिविस्ट जो खुद को कन्नड़ा नवाज बताता है, उसने एक कलमे के तोगरे को एक होटल के रिसेप्शन से हटाने की कोशिश की थी। वो वीडियो इतना तेज़ी से वायरल हुआ, हालांकि उस पर वक्त रहते ही पुलिस ने कार्रवाई कर ली थी, उसे अरेस्ट कर लिया गया था। वो नशे की हालत में था और उस तोगरे को और उस होटल को कहीं ना कहीं वो पाकिस्तान से जोड़ रहा था। तो बहरहाल यहाँ के जो ज़िम्मेदारान हैं, यहाँ इस वक्त हम आए हैं, एक सद्भावना तंजीम है, उन्होंने वक्त रहते उन्होंने कंप्लेंट भी किया और साथ ही साथ पुलिस कमिश्नर से भी उन्होंने मुलाकात की, पुलिस ने कार्रवाई भी की और पुलिस स्टेशन में बुलाकर रमेश गौड़ा से इनसे बात भी करवाई। रमेश गौड़ा ने उनके सामने माफ़ी भी मांगी और एक वीडियो भी वायरल किया माफ़ी मांगते हुए। बहरहाल ये एक पैगाम है कि कर्नाटक जो है एक सेकुलर स्टेट है, यहाँ पे किसी भी तरह का किसी भी मज़हब के ख़िलाफ़ बयानबाजी करना कानूनन जुर्म है, कार्रवाई होती है। कहीं ना कहीं एक अच्छा पैगाम गया। आइए इनसे बात करते हैं क्या हालात थे यहाँ इस वक्त। उन्होंने आज होटल पहुंचकर जो तोगरा वापस लगा कर आए हैं, इनके क्या जज्बात हैं वो भी आपको बताते हैं। सदर सादिक पाशा साहब भी हैं। सर बताएं, ये पूरा मामला हुआ था, आपने कंप्लेंट भी जो है दर्ज कराई थी, ये पूरे मामले के बाद किस तरह से आपने इसे स्टेप लिया?
जी, पिछले जो इस इस पिछले हफ्ते दस तारीख को आ, हफ्ते का दिन था, वो रात में जाके खाना बिरयानी पूछता है, खाना पूछता है। उस वक्त बारह बजे रहते हैं तो बिरयानी नहीं रहती, वो नशे में रहता है। बाद उसकी टीम और सब मिलकर बदतमीज़ी करते हैं। बाद में उन्होंने कलमे के ऊपर नज़र डालते हैं, देखे सोचे ये पाकिस्तान का क्यों लगाया, पाकिस्तान का लगाया क्यों, ये निकालो निकालो बोलते हैं। तो वहाँ के लोग बोलते हैं ये कलमा है बोले तो भी उससे समझ में नहीं आता, लेकिन जानबूझकर शरारत करना बोलकर वो ज़बरदस्ती से वहाँ पे बदतमीज़ी, पुलिस के साथ भी बदतमीज़ी करता है और वो कलमे का बोर्ड निकालता है। निकाल कर वो उसके बाद में वो ख़ुद उसकी वीडियो वायरल करता है कि मैं ऐसा करा, ये ये हिसाब से करा, मैं कन्नड़ा के वास्ते करा, ये उर्दू कैसा यहाँ लगा सकते हैं बोलकर बदतमीज़ी करता है। तो उसके बाद ये बाद में बात बाहर फैलती है, पुलिस अरेस्ट करती है उसको। अरेस्ट करने के बाद तीन दिन जेल में रहकर बेल में बाहर आता है। उसके बाद हमें मालूम पड़ता है सद्भावना तक वो बात पहुंची है। हम लोग जाते हैं कमिश्नर ऑफिस को, जो कमिश्नर साहब ने इनको वेणुगोपाल सर जो पी आर वो उनको डायरेक्शन देते हैं, वो उन्होंने बाद हमारी कंप्लेंट लेते हैं। लेने के बाद हमें फ़ौरन उसके बाद फिर से हम वो समझ में नहीं आया कि जब तक हम लोग बोले तक पुलिस को भी समझ में नहीं आता, दूसरों को भी समझ में नहीं आता कि ये कलमा है बोलकर। उन्होंने उर्दू बोर्ड उर्दू बोर्ड है बोलकर ये थे, हमें समझाए ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये हमारा कलमा है, ये ये कुरान की ये है, इसकी बेहुरमती इसके साथ इन्हें छेड़खानी कर कर है। अगरचे ये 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 अगरचे ये ज़्यादा ये हो गया तो कर्नाटक के अंदर हिंदू मुसलमान के फसाद भी हो सकते हैं। ये फसाद मचाने के वास्ते, ये कर्नाटक की शांति भंग करने के, भंगा करने के वास्ते इसका पूरा ये है बोलने के बाद पुलिस से बाद में डायरेक्शन हमें देते हैं, कोड़गेहल्ली स्टेशन जाओ, वहाँ पे जाके तुम्हारी कार्रवाई क्या क्या है करो बोलकर। वहाँ के जो महेश नाम के जो सर्कल इंस्पेक्टर हैं, वहाँ के सब इंस्पेक्टर हैं, उन्होंने सभी जो रिस्पांस देकर गौर से हमारे बातें सभी सुनकर हमारी कंप्लेंट लेकर उसे बुलाते हैं, उसकी कार सीज़ करते हैं, करने के बाद उसे वार्निंग देते हैं और अभी चार्जशीट नहीं पड़ी। जो जो हम हमें हमने उसे कहा, हमारे जो कर्नाटक के जितने भी मुसलमान हैं उनके सबके दिलों को ठेस पहुंच कर है, कलमा हमारा ईमान है, कलमे के लिए हमें जीते हैं, मरने के वक्त भी हमना कलमा ज़रूरी है, ये चीज़ को इन्हें बे बेहुरमती कर को है, इसके वास्ते हमारा सबका जिम्मेदारी बनती है हमें कंप्लेंट देना, कानून का हमें साथ लेना बोलकर तुम्हारे पास आँखें हैं बोले तो उन्होंने बोले, उन्होंने तसल्ली दी, हमें जो भी कानून के अंदर दायरे में ऐसे सेक्शंस डालना है जो एक रिलीजन को हट कर कर है बोलकर, वो उन्होंने वादा कर कर वो वो उनका काम उन्होंने कर रहे हैं पुलिस से। वो
लेकिन उन्होंने माफ़ी भी तो मांगी है, Ramesh Gowda ने माफ़ी भी मांगी है, तो माफ़ कर देना भी एक बहुत बड़ा।
जी सही बात बोल रहे हैं आप, माफ़ करना भी यह है। तो हमारे साथ साथ दूसरे भी जो इदारे हैं, जो एक सतीश नाम के एक ज़िम्मेदार जो हिंदू ब्रदर है, उन्होंने भी हरीश हरीश नाम के जो उन्होंने भी एक बेहतरीन काम कर कर हैं, जो पुलिस डिपार्टमेंट से ये कर कर इसमें हिंदू हिंदू ब्रदर है, हिंदू भाइयों भी इसमें साथ में मिलकर उसके ऊपर कार्रवाई करना, ये क्यों बोले तो कर्नाटक के अमन को ख़राब करने की कोशिश कर रहा है ये।
हरीश हरीश कौन है?
यो एक सोशल वर्कर हैं वो, आ, उन्होंने उन्होंने भी स्टेशन में आके बात करा, उन्होंने भी जो हम बात कर रहे थे उस वक्त उसको बुलाए थे, Ramesh Gowda को बुलाए थे, उसको वार्निंग दे रहे थे, देखो ये सब हो रहा है तेरी वजह से बोलकर उसे वार्निंग दिए थे, उसकी कार सीज करें।
उन्होंने भी कंप्लेंट की।
तो उस वक्त उन्होंने माफ़ी भी मांगा, माफ़ी मांगने के बाद आ, हम लोग आ गए, कानून के ऊपर छोड़कर आ गए। अब जो आगे कानून है क्या करना है बोल को, क्यों बोले तो इसे एक Ramesh Gowda को छोड़ दिया तो दूसरे सभी जो इसके इसके सोच के जैसे लोग हैं हर जगह जाएंगे, वो खिता नहीं कलमा निकालेंगे, बेहुरमती करेंगे और मुसलमानों के दिलों को ठेस पहुंचाएंगे। इसमें हिंदू मुसलमान का फसाद होने की चांसेस हैं।
अच्छा, आपकी तंजीम की तरफ से आज आप उस होटल को गए थे, वापस उस तोगरे को आपने लगाया, तो ये सारा मामला कैसे हुआ और वहाँ के जो ज़िम्मेदार हैं होटल वाले वो क्या कह रहे थे?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, उस जब हमने वहाँ स्टेशन को जाने के वक्त होटल पे जाके पूरा जायज़ा लिया, बात करने के बाद वो ओनर है ना, वो बाहर थे, उन्होंने आउट ऑफ कंट्री थे, उन्होंने बोले मैं आके मैं मुलाकात करता हूँ, सद्भावना का शुक्रिया अदा करता हूँ मैं, और आ, बोलकर बोले, मैंने पूछा इसमें कितने काम वाले हैं, बोले तो पैंतीस हैं, उसमें तीस पर चार गैर हैं, पूरे बेंगलुरु के कन्नड़ा बोलने वाले हैं, गैर हैं, और एक मुसलमान है इसमें।
हाँ, ऐसा बोल के पूरा बताया उन्होंने। तो बाद में बोले मैं आने के बाद कलमा इंशाअल्लाह सद्भावना के ज़िम्मेदारों के हाथों लगाने का वादा करे उन्होंने, तुम्हें चाकू लगाना बोलकर। आज उन्होंने जुम्मा की नमाज़ के बाद आए, मगरिब के बाद आओ कर बोल को हमने बुलाए, उन्होंने दावत दिए, बुलाए। बुलाने के बाद आपके हाथों से कलमा लगाओ बोलकर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह ने यह मौका दिया कि एक जो फ़िरका परस्त गैर ने कलमा निकाला, अल्लाह हमें चुनकर हमारे हाथों से लगाया, अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं हम।
लेकिन एक चीज़ है सादिक साहब, कहीं ना कहीं मुसलमान गलती कर रहे हैं कि अपने कलमे को, अरबी को, उर्दू को दूसरे मज़हब के लोगों तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं, जिसकी वजह से लोग जो हैं अरबी को उर्दू समझते हैं और उर्दू को एक दहशतगर्द ज़बान समझते हैं या पाकिस्तान की ज़बान समझते हैं। ये सारे अवेयरनेस के काम समाजी तंजीमों को करने चाहिए।
ये देखिए देखिए एक बात उसकी सोच है, अठारह ज़बान है हमारी सौ की नोट में देखो आप, अठारह ज़बान है, उसमें उर्दू है, हमारी भारतीय ज़बान है उर्दू, हमें इख्तियार है उर्दू ये करने का एक। और उनकी सोच क्या है, उर्दू को पाकिस्तान समझते हैं, अरबी को अरबी को पाकिस्तान समझते हैं, कलमा रहता ना उसे ऐसा समझते हैं। लेकिन हमारे भी जो बड़े इदारों के, हमारे भी ज़िम्मेदारों की गलतियाँ हैं। क्यों बोले तो गैरों को अपने करीब नहीं करते, हमारा ईमान क्या है नहीं बताते, हम एक मुसलमान कैसे मुसलमान है नहीं बताते, और खारी हमारे बुराइयाँ उनको दिख रहे हैं, हमारे अच्छाइयाँ बताना है, वो वो उन लोगों को समझ में आना है कलमा क्या है और हमारा दीन क्या है, मज़हब क्या है, हमारे जो कारोबार में हम हमारे जो शरीयत क्या है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा को हैं, वो सब बताना है। ये हमारे गलतियाँ हैं और हमारे उलमा भी इस पर तवज्जो बहुत देना है। हकीकत में
अच्छा, फ़िरका परस्त तंजीमें जो भी हैं, जो पहले फ़िरका परस्त बयान देते थे, मुसलमानों के ख़िलाफ़ जहर उगलते थे, इन लोगों को भी अब संभल के रहना चाहिए क्योंकि सरकार कांग्रेस की है।
सवाल देखो एक बार कांग्रेस का इसका नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह इस बार इस बार कर्नाटक में मुसलमान सारे एक होकर हैं, बिखरे नहीं। क्यों बोले तो पिछले बार बिखर कर ये पार्टी वो पार्टी को वोट दिए, आज पूरा हमें भरोसा कांग्रेस पर कर कर सारे मुसलमान मिलकर, उसमें हमारी भी बहुत बड़ी फाइट है। कांग्रेस को जिताना बोलकर हमने वादा करे थे कर्नाटक में काम करेंगे बोलकर काम करे, अल्हम्दुलिल्लाह सारे मुसलमान, सारे सेकुलर हिंदू भाई सब मिलकर कांग्रेस को जिता कर हैं। कांग्रेस का फ़र्ज़ बनता है इस तरह के फितने, इस तरह के मुसीबतें, इस तरह के परेशानियाँ आए तो कांग्रेस फ़ौरन एक्शन लेना है। क्यों बोले तो हमें भरोसा कर कर हैं कांग्रेस पे, अगरचे कांग्रेस नहीं करी तो पीछे आ, आते बार हमें सोचना पड़ेगा। क्यों बोले तो कांग्रेस के ये पांच वादे जो करके हैं वो पांच वादे करना है, लेकिन मुसलमानों के पर्सनल परेशानियाँ हैं, जैसा डीजे हल्ली का मामला है, डीजे हल्ली के हालात कैसे हैं उसके ऊपर तवज्जो देना है, गाय कशी के बारे में उसके ऊपर तवज्जो देना है, और फोर परसेंट जो हमारा ये था टू बी उसके ऊपर तवज्जो देना है, हलाल हिजाब ये वो सब तबाह और बर्बाद कर डाले हमना जो जो पिछली गवर्नमेंट थी। अब हमें भरोसा कर को कांग्रेस को वोट देकर हैं, अगरचे इन्होंने जो वादा कर कर हैं, ज़बान देकर हैं, वो करे तो अच्छा है, नहीं बोले तो इनके बारे में फिर चौबीस में चौबीस में सोचना पड़ेगा, कांग्रेस के बारे में गौर करना पड़ेगा। मुसलमान मुसलमान किंग मेकर है, इंशाअल्लाह किंग मेकर ही रहेगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे सद्भावना के ज़िम्मेदार और ये जो टीम मेरे पीछे आप देख रहे हैं, इन ये लोगों ने जो है आज उस होटल को पहुंचकर जहां पे वो तगड़ा निकाला गया था, वहां पहुंचकर वापस अपने हाथों से उन्होंने वो कलमा का तगड़ा जो है उन्होंने लगाया और साथ ही एक पैगाम दिया कि हिंदुस्तान एक सेकुलर कंट्री है, तमाम मज़हब के लोग यहाँ रहते हैं, सब मिलजुल कर रहते हैं, किसी भी मज़हब को नुक्ताचीनी करना या किसी के ख़िलाफ़ बोलना ये कानूनन जुर्म है। तो कानून भी अपना काम कर रहा है। उस वक्त जो पुलिस की तरफ से जो वीडियो वायरल हुए हैं, पुलिस की तरफ से जो रिएक्शंस आ रहे थे, जो बातचीत हो रहे थे, उसे काफ़ी लोगों ने सराहा है कि पुलिस ने वक्त रहते एक्शन लिया है, अरेस्ट भी किया गया है। अब बहरहाल Ramesh Gowda जो ख़ुद को कन्नड़ा एक्टिविस्ट बताता है, उसने माफ़ी मांग ली है, लेकिन उसे अभी तक ये क्लियर नहीं हो पाया है कि उर्दू क्या है, अरबी क्या है। वो बार बार ये कह रहा है कि मैं उर्दू समझ के ये इसके ख़िलाफ़ बयानबाजी करता रहा, मुझे नहीं मालूम था कि यह मजहबी ज़बान है। लेकिन उसे ये भी समझना चाहिए कि उर्दू हिंदुस्तान की ज़बान है और यहाँ की ही लोग उसे बोलते हैं ज़्यादा। कहीं ना कहीं ये अवेयरनेस लाने की ज़िम्मेदारी हम लोगों पर भी है, हम तमाम लोगों को भी इस बारे में सोचने की ज़रूरत है। कैमरा पर्सन समीर के साथ शाहिद काजी, बेंगलुरु।